नमस्कार दोस्तों, अजय एस्ट्रोमनी में आप सभी का स्वागत है। मैं दीक्षा आप सभी से मुखातिब होती हूँ। सुबह का टाइम है और आज हम बात करेंगे कपास की कीमतों में, जिसमें पाँच प्रतिशत वृद्धि हुई है पिछले एक महीने के अंदर और आगे तेज़ी रहेगी या मंदी, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो फटाफट सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कर लीजिए, क्योंकि अजय एस्ट्रोमनी आपको देता है सटीक जानकारी पूरी रिसर्च के साथ में। शुरुआत करते हैं आज के शो की कि एक महीने में कपास की कीमतें पाँच प्रतिशत बढ़ी, आगे तेज़ी रहेगी या मंदी। जी हाँ, एक सवाल है कि पिछले एक महीने में देश में कपास की कीमतों में पाँच प्रतिशत वृद्धि हुई है। अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में तेजी के रुझान के चलते कपास के दाम चढ़े हैं। हालांकि कपास का निर्यात मजबूत है क्योंकि भारतीय कपास विदेशी किस्मों की तुलना में सस्ती है। ट्रेडर्स, मिलर्स और ब्रोकर इस बात से उत्साहित हैं कि कपास की कीमतों में तेजी 2021-22 में अमेरिका, ब्राजील और भारत जैसे प्रमुख कपास उत्पादक देशों में कम बुवाई के अनुमानों के कारण बनी रहेगी। वहीं पिछले महीने के मुकाबले कपास की कीमतें चौवालीस हज़ार रुपये से बढ़कर छियालीस हज़ार छः सौ रुपये प्रति कैंडी हो गई हैं, क्योंकि घरेलू कपास का उत्पादन पहले की अपेक्षा काफ़ी कम होने की उम्मीदें हैं। कपास की कैंडी तीन सौ छप्पन किलोग्राम की होती है। चार करोड़ गांठों के पहले के अनुमान के विपरीत उद्योग को अब 2020-21 में कपास उत्पादन लगभग तीन करोड़ तीस लाख गांठ होने की उम्मीदें बताई जा रही हैं। वहीं बाजार में आज कपास की दरें क्या रहीं? अमेरिका और ब्राजील सहित प्रमुख कपास उत्पादक देशों में कपास का उत्पादन घटने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि किसानों ने मक्का और सोयाबीन की बुवाई की तरजीह दी है, जिन्होंने घरेलू कीमतों को भी समर्थन दिया है। भारतीय कपास की कीमतें वैश्विक कपास की कीमतों से तेरह प्रतिशत सस्ती हैं। निर्यात पहले के 60 लाख टन के अनुमान से अधिक होने की उम्मीदें हैं। उद्योग भारत से कपास की आयात के संबंध में पाकिस्तान सरकार के निर्णय की प्रतीक्षा भी कर रहा है। वहीं Khandesh ginning and pressing association के अध्यक्ष ने कहा कि पाकिस्तान पारंपरिक रूप से भारतीय कपास का सबसे बड़ा आयातक रहा है। वह भारतीय कपास के लिए अपने दरवाजे खोल भी सकता है। वहीं आती हुई खबरों के अनुसार 260 लाख गांठ के कुल स्टॉक में से अब भारत के पास 50 लाख गांठ बची हैं। एक मार्च से सीसीआई ने मिलर्स के साथ व्यापारियों को भी एक मुफ्त अवधि की पेशकश की है, जिससे खरीदार आज की कीमत पर कपास खरीद रहे हैं और 90 दिनों के बाद इसे उठा भी सकते हैं। अब बात करते हैं एमएसपी पर। जी, एमएसपी से पंद्रह फीसदी ऊंचे दाम पर कपास इस वक्त पर है, क्योंकि सफ़ेद सोना यानी कपास की खेती इस साल किसानों के लिए फायदे का सौदा साबित हुई है। वैश्विक बाजार में रुई के दामों में आई तेजी के बाद देश में कपास का भाव इसके एमएसपी से पंद्रह फीसदी से ज़्यादा तेज हो गया है और किसान अब सरकारी एजेंसी की खरीद के मोहताज भी नहीं रहे हैं।
कॉटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष ने कहा कि सफ़ेद सोना वाकई इस साल किसानों के लिए सोना बन चुका है। सरकार ने कपास यानी लंबा रेशा का न्यूनतम समर्थन मूल्य एम एस पाँच हज़ार पाँच सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल तय किया है। कारोबारियों ने बताया है कि गुजरात में कपास का भाव छह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल है। तो ये तो बात रही पैसों की। अब बात करते हैं आगे कि गणतंत्रा ने आई ए एन एस को बताया है कि बीते तीन साल के बाद रुई में इतनी तेजी आई है जिससे अगले सीजन में कपास की खेती के प्रति किसानों की दिलचस्पी निस्संदेह बढ़ेगी और कपास की बुवाई के रकबे में भी पिछले साल के मुकाबले कम से कम दस फीसदी का इजाफा हो सकता है। वहीं रुई का भाव अंतर्राष्ट्रीय वायदा बाजार इंटर कॉन्टिनेंटल एक्सचेंज पर बीते 25 फरवरी को पिचानवे दशमलव सत्तावन सेंट प्रति पौंड तक उछला था, जो 11 जून 2018 के बाद का सबसे ऊंचा स्तर है, जब आईसीई पर रुई का भाव छियानवे प्रतिशत उनचास सेंट प्रति पौंड तक चढ़ा था। हालांकि रुई का भाव इस साल के उच्च स्तर से टूटकर गुरुवार को अट्ठासी सेंट प्रति पौंड पर आ गया। फिर भी रुई का भाव करीब तीन साल के उच्च स्तर पर अभी तक बना हुआ है। केडिया एडवाइजरी के डायरेक्टर अजय केडिया ने बताया है कि रुई का भाव काफ़ी ऊंचा हो गया था, जिसके बाद मुनाफा वसूली हावी होने के चलते कपास के दाम में गिरावट आई थी। हालांकि फंडामेंटल अभी भी बहुत मजबूत है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रुई के दाम में बीते एक सप्ताह के दौरान आई गिरावट के बाद भारतीय बाजार में भी नरमी आई है। अतुल गणंत्रा ने बताया है कि जब वैश्विक बाजार में कॉटन पचानवे सेंट के ऊपर चला गया था, तब भारतीय कॉटन यानी रुई और अमेरिका के कॉटन के दाम में चौदह सेंट का अंतर था, जो अब घटकर सात सेंट रह गया है, जिससे निर्यात मांग जो बीते दिनों बढ़ी थी उसमें नरमी आ गई है। उन्होंने बताया है कि कॉटन का भाव गुजरात में बीते दिनों जहां सैंतालीस हजार रुपये प्रति कैंडी यानी कि एक कैंडी में तीन सौ छप्पन किलोग्राम हो गया था, अब वह घटकर छियालीस हजार रुपये प्रति कैंडी हो चुका है। वहीं गणतरा ने बताया है कि फरवरी की आखिर तक भारत का कॉटन निर्यात चौंतीस लाख गांठ यानी कि एक गांठ में एक सौ सत्तर किलोग्राम हो चुका था और व्यक्तिगत तौर पर उनका अनुमान है कि चालू सीजन में भारत से साठ लाख गांठ का निर्यात करेगा। हालांकि एसोसिएशन का अनुमान अब तक चौवन लाख गांठ का ही है, लेकिन इस महीने होने वाली बैठक में सदस्यों के बीच विचार विमर्श किया जाएगा। तो ये थी आज की रिपोर्ट। नमस्कार, बने रहिए अजय एस्ट्रो मनी के साथ। हम आपको ऐसे ही सटीक पूरी रिसर्च के साथ जानकारी देते रहेंगे। और जाते जाते आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। नमस्कार।